नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि Multi Cap and Flexi Cap Fund में Basic Difference क्या है इसके अंदर में किस में ज़्यादा रिस्क है किसके अंदर में ज़्यादा रिटन मिलने वाला है आप अपने portfolio के अंदर किस से allocate कर सकते है या कौन सा mutual fund specifically आपको पसंद करना चाहिए सारी चीज डिटेल में बताने वाला हूँ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा दोनों fund को compare करके कि पिछले 3-5 साल में कौन से fund ने कितना perform किया कितना percent ज़्यादा return generate करके दिया है तो ये सारी चीज आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है बट आपको एक छोटी सी request है कि अगर वीडियो पसंद आएगा तो like किये बिना बिल्कुल मत जाना इस वीडियो को चलिए फटावर्शे शूरू करते है सबसे पहले यहाँ पे हम जानते हैं कि equity exposure कितना रहता है यह basic difference है जो आपको समझना चाहिए equity exposure equity exposure equity का मतलब क्या होता है equity का मतलब होता है कि shares के अंदर यानि कि stock market के अंदर यह दोनों fund इन्हें कितना allocation है कितना allocation का प्रावधान है तो अगर आप multi-cap funds की बात करते हैं तो multi-cap funds के अंदर में minimum 75% minimum 75% allocation होना चाहिए होना ही चाहिए इसका मतलब है कि multi-cap fund में मान लीजिए कि 100 रुपे आपने invest किये तो आप यह समझ सकते हैं कि minimum 75 रुपे आपके equity के अंदर जाने वाले हैं equity fund के अंदर जाने वाले हैं जबकि flex-cap fund की बात करें तो यहाँ पर यह ratio है 65% minimum allocation यानि कि अगर आपने 100 रुपे invest किये हैं यहाँ पर तो आप ऐसा समझ लीजिए कि आपके जो 65 रुपे है minimum 65 रुपे यह आपके जाने वाले हैं equity के अंदर यानि कि stock market के अंदर में तो यह है minimum criteria यानि कि minimum होना चाहिए बट ऐसा जरूरी नहीं है यह जादा भी हो सकता है 90% भी हो सकता है 100% भी हो सकता है बट minimum आपको यहाँ पर 75 रुपे invest करने हैं और यहाँ पर 65 रुपे invest करने हैं तो आप यहाँ पर यही चीज clearly समझ सकते हैं दूसरा यहाँ पर चीज है कि allocation कैसा रहता है allocation का मतलब होता है minimum मैं आपको समझा दू तीन टाइप की category होती है mutual fund के अंदर में एक होती है large cap large cap मतलब कि देश की जो सबसे large cap company से जिसका capital यानि कि जो large capital वाली company है वो दूसरी company होती है mid cap medium capital वाली और जो तीसरी होती है small cap तो ये तीनों के अंदर अगर आपने 100 रुपे डाले तो allocation कैसा होगा कितने percent amount आपका किसमे लगेगा तो अगर multi cap में बात करते हैं तो multi cap में यहाँ पे minimum प्रावदान है कि आपका mid cap के अंदर 25% small cap के अंदर 25% और यहाँ पे 25% ये minimum आपको invest करना ही करना है ठीक है इसमें कोई ये नहीं है आपको 25 रुपे यहाँ पे डालने ही डालने है अगर 100 रुपे आपके पास है तीनों में आपको minimum 25 रुपे डालने है अब बाकी के जो 25 रुपे बचे हैं उसमें आप खेल सकते हैं आप यहाँ पे 30% भी लगा सकते हैं या 40% भी कर सकते हैं वो आपके उपर है पर आपको ये 25-25 का अलोकेशन बिल्कुल करना पड़ेगा अब यही केस अगर आप यहाँ पे देखेंगे simply हम लोग flexi cap में बात करें कि large cap, mid cap and small cap तो यहाँ पे ऐसा कोई प्रावधान नहीं है आप इसमें जो 100 रुपे है इसको कैसे भी आप divert कर सकते हैं मानलीजे 60 रुपे मैंने यहाँ पे डाल दिये मैंने 20 रुपे यहाँ पे डाल दिये और बाकी बचे 20 रुपे मैंने यहाँ पे डाल दिये कोई ऐसा बोलेगा नहीं, यह बहुत ज़्यादा रिस्क है, मैं 80 रुपे यहां पे डाल देता हूँ, बाकी 10-10 यहां पे डाल देता हूँ, आप कैसे भी खेल सकते हैं, तो यहां पे जो fund manager है, fund manager के पास में पूरी की पूरी flexibility रहती है, कि उसको पैसा कहा लगाना है, बट यह यहां पे यह चीज नहीं रहती है, यहां पे आपको minimum 25-25 रुपे अलग-अलग allocate करने ही पड़ेंगे, अब यहां पे रिस्क क्या आता है, बहुत बड़ा रिस्क एक आता है, रिस्क क्या आता है मैं आपको बताता हूँ, अब यहां पे बात कर लेते हैं रिस्क की, मान कंपनी से न, small cap and mid cap यहां पे होती है, अगर मान लीजिए large cap 1% गिरता है, तो यह मान लीजिए 2% गिरेगा और यह 4% गिरेगा, ऐसा करके गिरता है, तो इस time पे, इस time पे क्या होगा, जब market बहुत तेजी से गिर रहा है, तब यह बंदा, यह जो fund manager है, multi cap वाला, वो यह 25 र गिरेगा, लेकिन यही case में, अगर flexi cap में आप देखेंगे, तो मान लीजिए यहां पे उसने 60% invest की है, market गिरना चालू हुआ, तो वो क्या करेगा, वो 60% को निकाल के, वो large cap में डाल देगा, मतलब सारा का सारा पैसा, 100% पैसा, और large cap में डाल देगा, ताकि उसका जो market गि या 50 सिधर कर दिया, तो यहां पे उसको ज़्यादा return मिलने की संभावनाय बढ़ जाती है, यही है, flexi cap के अंदर में flexibility ज़्यादा है, इससे ज़्यादा return मिलने की संभावनाय बढ़ जाती है, और fund manager के पास पूरी flexibility आ जाती है, चलिए अब return की भी बात कर लेते हैं, यह ब आपको एकदम idea लग जाना चाहिए, कि यहां पे ज़्यादा flexibility है, यहां पे ज़्यादा flexibility है, वो कभी भी उपर नीचे कर सकता है, जहां पे भी market अब जा रहा है, वो उस particular category के अंदर, यह particular fund के अंदर small cap ले लिजी या mid cap ले लिजी अगर वहां पे market ज़्यादा move कर रहा है, तो उसके पास पूरी flexibility होती है, कि वो पूरा पैसा जो है यहां पे divert कर दे, तो अभी आप ही समझ सकते हैं कि यहां पे flexibility ज़्यादा है, इसकी वज़े से यहां पे आपको higher return मिल सकता है, और यहां पे compare to this आपको low return मिलेगा, कुछ लोग यह बोलेंगे कि मुझे तो पैसा diversify करना है, मुझे तो हर जगह पे थोड़ा थोड़ा पैसा डालना है, ताकि मेरा पैसा diversify हो जाए, बोल रहे हैं ना कि बहुत सारे अंडे है ना तो एक ही basket में मत रखिए, उसका अलग अलग जगह पे रखिए, ताकि कोई ए जादा diversified है, क्यों जादा diversify है, क्योंकि यहाँ पे यह 25-25% में आपको पता है ना, इसको यह fund manager touch नहीं कर सकता है, उसके अंदर companyya जरूर उपर नीचे कर सकता है, लेकिन इसको touch नहीं कर सकता है, allocation 25% ही रहेगा, तो यह जादा diversify है, ठीक है, और flexi cap इसके अंदर diversification इसके लिए नहीं है, कि market की movement के इसाब से यह जो percentage है, यह up-down कर सकता है, fund manager, इसके लिए यह less diversified है, तो अगर आप अपना पैसा diversify करने का सोच रहे हैं, तो आपको multi cap के अंदर में पैसा डालना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे पैसा डाले, multi cap के अंदर, और अगर आप ज्यादा return च ज्यादा मिलेगा, और एक चीज़ समझ लेते हैं, आपके पास कितना time है, minimum आपके पास में, minimum आपका, अगर हम लोग investment time horizon देखेंगे, तो आपके पास minimum 5 साल, 5 साल, अगर आप multi cap में invest करना चाहते हैं, या flexi cap में invest करना चाहते हैं, minimum आपको 5 साल लेके चलना पड़ेगा, ठ tax regime कैसा लगेगा, तो देखें, दोनों में same tax लगता है, कोई भी difference नहीं है, अब tax कैसे लगेगा, मैं बता देता हूँ, अगर आपने अपना पैसा less than one year निकाल लिया, तो आपको यहाँ पे 15% पैसा, मनलब tax लगेगा, overall जो आपका capital gain हुआ है, उसके उपर, ठीक है, यह दो 10% देना पड़ेगा, capital gain के उपर, बट यहाँ पे, आपके पास में, एक लाख रुपे तक की छूट होती है, यानि कि, एक लाख capital gain, अगर आपका होता है, तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं देना, अगर एक लाख से उपर, मानलीजे, 10,000 रुपे, एक लाख 10,000 रुपे का tax लगेगा, ठीक है, तो यह जो tax slab है, यह दोनों के लिए same है, यहाँ पे भी same है, यहाँ पे भी same है, यहाँ पे भी same है, तो यहाँ पे मैं, दो example ले रहा हूँ, ICA से prudential multi-cap funds, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, और दूसरा, flexicap fund category के अंदर, canara robay को, flexicap funds को ले रहे है हालकि यह flexicap category अभी अभी नहीं आई है, 5-6 साल पुरानी है, तो canara robay को जो है, सबसे oldest है, तो यहाँ पे इसका consider कर सकते है, return, तो यहाँ पे अगर हम return की बात करें, तो अगर 6 महीने का return देखेंगे, तो multi-cap का है 10.9%, जबकि flexicap ने दिया है 16.1%, अगर 1 साल और 3 साल की बा 16.33% return, जबकि flexicap ने दिया है 21.13% return, तो आप अगर लंबे टाइम पे देखेंगे, तो flexicap का return obviously multi-cap से थोड़ा ही जादा ही रहेगा, जैसा मैंने आपको वीडियो में बताया, तो यहाँ से आप एक clear picture ले सकते हैं, कि किस में आपको invest करना चाहिए, अगर आप ज़्यादा diversification चाहते हैं, सारे एंडे एक जगह पे रखना नहीं चाहते हैं, थोड़ा सा diversification चाहते हैं, तो multi-cap को choose कर सकते हैं, लेकिन अगर आप flexibility चाहते हैं, हर type की, कि market जब down हो, तब मेरा पैसा large cap में चला जाए, और market जब up हो रहा हो, तो मेरा पैसा, जो higher risk वाले small caps और mid cap funds है, उस की होगी, और भी कुछ doubt है, तो मुझे in the comment box में जरूब बताइए, ऐसे ही videos इस channel पर आते रहते हैं, तो आप इस channel को subscribe भी कर सकते हैं, साथ में like करना बिलकुल ना बुरे, अपने दोस्तों के साथ भी share करें इस video को, मिलता हूँ आपको और किसी नहीं video में, तब तक stay in the state, goodbye and J. Hint.